मैं alka thakur हूं और आप सभी का alka medical classes में स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं tongue के बारे में। tongue कहाँ पाई जाती है? tongue हमारे ओरल कैविटी में पाई जाती है। tongue कैसी एक मसल्स है? tongue एक वॉलेंट्री मसल्स है। वॉलेंट्री का मतलब होता है हम अपनी इच्छा के अनुसार इस मसल्स को मूव कर सकते हैं, इस मस-, मसल्स को टर्न कर सकते हैं। जब आप खाते हैं तो आप tongue को अपनी मर्जी के अनुसार घुमा सकते हैं, उसको हम बोलते हैं वॉलेंट्री। और इनवॉलेंट्री का मतलब होता है ऐसे मसल्स जिनको हम अपनी इच्छा के अनुसार नहीं टर्न कर सकते हैं, नहीं मूव कर सकते हैं। वो कौन सी मसल्स हो गई? हार्ट की मसल्स हो गई, वो लंग्स की मसल्स हो गई, उसको हम बोलते हैं इनवॉलेंट्री, जिस पे हमारा कंट्रोल नहीं होता है, और वॉलेंट्री पे हमारा कंट्रोल होता है। tongue का जो बेस है वो अटैच होता है हायोड बोन से। tongue के जस्ट पीछे, मतलब ये जो tongue का बेस है पीछे वाला structure, इसके जस्ट पीछे एक बोन होती है नेक के पास, यहाँ पे, इसको बोलते हैं हम हायोड बोन। इसकी बेस किससे अटैच होती है? हायोड बोन से। और जो इसकी नीचे की सरफेस, सरफेस मतलब tongue को अगर हम उठाएंगे तो नीचे की जो सरफेस है वो किससे अटैच होती है? वो एक म्यूकस मेम्ब्रेन से अटैच होती है। उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं फ्रेनुलम। फ्रेनुलम कैसी होती है? एक लंबी टाइप की structure. tongue को अगर रिमूव, tongue को ऊपर की तरफ उठाएंगे तो यहाँ पे इस टाइप की आपको देखने को मिलेगी, इसको हम बोलते हैं फ्रेनुलम, ठीक है। इसके अलावा जो सुपीरियर सरफेस है, tongue की जो ऊपर की सरफेस है वो किस चीज़ से बनी होती है? वो स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम की बनी होती है। ये आपको जो ऊपर की सरफेस दिख रही है ये, ठीक है। इसमें बहुत सारे पैपिले होते हैं, आप जैसे देख रहे हैं यहाँ पे कौन सी है? फॉलिएट, यहाँ पे कौन सी है? फिलीफॉर्म, यहाँ पे टिप के पास फंगी फॉर्म, और ऊपर में जो वी शेप है, इन्वर्टेड वी शेप, मतलब उल्टा वी है बना हुआ है, उसको हम क्या बोलते हैं? सर्कमवैलेट पैपिले। तो इस tongue की जो ऊपर वाली सरफेस है ये स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम की बनी हुई है और इसमें बहुत सारे पैपिले पाए जाते हैं, ठीक है, जिसको हम स्मॉल प्रोजेक्शंस भी बोल सकते हैं, मतलब छोटे छोटे उभार। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको tongue के ऊपर छोटे छोटे उभार देखने को मिलेंगे, जिसको हम पैपिले बोलते हैं। और ये पैपिले भी फिर डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये tongue क्या कंटेन करती है? ये एक सेंसरी रिसेप्टर को कंटेन करती है। सेंसरी रिसेप्टर क्या होती है? मतलब इसमें क्या होती है, ये यहाँ पे आप देख रहे हैं, ठीक है, ये क्या है? ये टेस्ट बड है। इस टेस्ट बड के अंदर में यहाँ पे नर्व्स पाई जाती है। ये टेस्ट बड है, छोटी छोटी ब्लू वाली जो मैंने बनाया है, देखिए यहाँ पे सर्कमवैलेट है पैपिले। इस एक पैपिले को उठा करके अगर हम देखें माइक्रोस्कोप में तो हमें कुछ इस टाइप का structure हमें देखने को मिलेगा। और यहाँ पे बहुत सारे पैपिले होते हैं। देखिए टेस्ट बड है, एक दो तीन चार पाँच, मैंने सिर्फ थोड़ा सा बनाया है, लेकिन अगर माइक्रोस्कोप में आप देखेंगे तो पूरे tongue में आपको बहुत सारे टेस्ट बड देखने को मिल सकते हैं। तो इस एक पैपिले को हम उठा करके यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या structure हमें देखने को मिलती है माइक्रोस्कोप में, यहाँ पे टेस्ट बड है और उस टेस्ट बड को फिर हम माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो एक टेस्ट बड का ये वाला structure है। इसमें क्या है, बहुत सारी जो नर्व्स फाइबर है वो आई हुई है। मतलब ये क्या कंटेन करती है, ये सेंसरी फाइबर, ये सेंसरी रिसेप्टर कंटेन करती है, सेंसेशन को ये कंटेन करती है, सेंसेशन इसमें होती है। मतलब tongue में अगर बॉडी में हमें कुछ फील होगा या फिर अगर हम कुछ फूड को देख लेंगे तो क्या होगी, वहाँ पे सेंसेशन होगी। तो ये सेंसेशन को कंटेन करके रखती है, यानी कि सेंसरी रिसेप्टर्स इसमें पाई जाती है। ये जो नर्व रिसेप्टर है ये फिर कहाँ पे जाती है, जो टेस्ट सेंटर होती है ब्रेन में, कौन सी, पैराइटल लोब। पैराइटल लोब क्या होती है, ब्रेन में पाए जाने वाला एक लोब होता है जो कान के पास होती है, उसको हम बोलते हैं टेम्पोरल लोब। आगे वाली को फ्रंटल, और जो उसके पीछे होती है, आगे से जस्ट पीछे, उसको बोलते हैं पैराइटल। तो लास्टली ये कहाँ पे टेस्ट बड का सेंटर हमारे ब्रेन में कहाँ पे होता है, सेंटर हमारे ब्रेन में पैराइटल लोब में होता है। तो ये क्या करती है कंटेन, ये नर्व फाइबर्स को कंटेन करके रखती है। और लास्टली कहाँ पे जाता है इसका सेंसेशन, पेराइटल लोब में। अगर हम ध्यान से देखेंगे तो हम पाएंगे कि tongue का दो टाइप से डिवीजन हो रखा है। कैसे, सिमेट्रिकल डिवीजन, मतलब कि हाफ हाफ डिवाइड है tongue, क्योंकि बीच में एक टाइप की लाइनिंग होती है, मसल्स में ही हमें लाइनिंग देखने को मिलती है। तो दो सिमेट्रिकल हाफ्स में ये डिवाइड होती है tongue, जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हैं। इसके अलावा ये जो दोनों टाइप, दोनों जो साइड है, दोनों साइड में एक साइड की अगर देखें तो एक साइड में दो टाइप की मसल्स पाई जाती है। अब वो दो टाइप की मसल्स कौन होती है, एक्सट्रिंजिक मसल्स और इंट्रिंजिक मसल्स। अब हम बारी बारी से एक्सट्रिंजिक मसल्स और इंट्रिंजिक मसल्स के टाइप्स और उसके function को हम देख लेते हैं, ठीक है। टाइप्स क्या होती है एक्सट्रिंजिक मसल्स की, तो पहला क्या है, हाइपोग्लॉसस, जेनियोग्लॉसस और स्टाइलोग्लॉसस, ठीक है। ये जो एक्सट्रिंजिक मसल्स है, मतलब अगर हम एक हाफ की बात करें, एक हाफ पोर्शन की बात करें, ठीक है, दो है क्योंकि हाफ इसलिए लिख रखा है क्योंकि ये प्लूरल है, हाफ का मतलब होता है आधा और हाफ सिंगुलर है और जो उसका प्लूरल होता है उसको हम बोलते हैं हाफ्स। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, टू सिमेट्रिकल हाफ्स, क्योंकि दो की बात हो रही है, ठीक है। अगर हम एक हाफ को अगर हम उठा करके देखेंगे तो एक हाफ में हमें दो टाइप की मसल्स, यानी कि इसमें हमें दो टाइप की मसल्स देखने को मिल जाएगी। पहला पहला कौन, एक्सट्रिंजिक मसल्स, और दूसरा कौन, इंट्रिंजिक मसल्स। अब एक्सट्रिंजिक मसल्स में भी थ्री टाइप्स होते हैं। एक्सट्रिंजिक मसल्स में थ्री टाइप मैंने क्या बताया अभी, हाइपोग्लॉसस, जेनियोग्लॉसस और स्टाइलोग्लॉसस। ये जो तीनों मसल्स है ये क्या करती है, ये tongue को मूवमेंट करने में हेल्प करती है। मतलब अगर हम tongue की मूवमेंट कर पाते हैं तो इन्हीं मसल्स के हेल्प के द्वारा हम इसका मूवमेंट कर पाते हैं। इसके अलावा ये च्यूइंग में हेल्प करती है, मतलब चबाने में। अगर हम कुछ ही किसी चीज़ को अगर हम फूड खाते हैं तो उसको हम जब हम चबाते हैं तो इस मसल्स, ये जो मसल्स है वो चबाने में हेल्प करती है। इंट्रिंजिक मसल्स के कितने टाइप्स होते हैं? इंट्रिंजिक मसल्स के मेनली फोर टाइप होते हैं, ठीक है। जैसे एक्सट्रिंजिक मसल्स के टाइप थे वैसे ही इंट्रिंजिक मसल्स के भी टाइप होते हैं। पहला क्या है, ट्रांसवर्स लिंगुए, दूसरा है वर्टिकल लिंगुए, तीसरा है लॉन्गिट्यूडनल सुपीरियर और चौथा है लॉन्गिट्यूडनल इंफीरियर। और ये सभी मसल्स क्या करती हैं, ये सभी मसल्स बोलने में हेल्प करती है और स्वेलो करने में, यानी कि कुछ चीज़ को निगलने में, या हम खाना खा रहे हो या फिर हम पानी पी रहे हो, ठीक है, कुछ लिक्विड हम अंदर ले रहे हो माउथ के अंदर, या फिर कुछ सॉलिड फूड हम अंदर ले रहे हो, ठीक है, उन सभी को ये निगलने में हेल्प करती है। अब मेनली मैंने आपको अभी बताया था कि जो यहाँ पे स्किन के tongue के ऊपर में क्या प्रेजेंट होती है, tongue के ऊपर में पैपिले प्रेजेंट होती है। तो ये पैपिला मेनली थ्री टाइप्स की होती है, ये आपको याद रखनी है। लेकिन यहाँ पे फॉलिएट पैपिले भी होती है, लेकिन इसकी जो डिवीजन है वो मेनली कितने टाइप्स की होती है, वो मेनली थ्री टाइप्स की होती है। पहला क्या है, वैलेट और सरकम वैलेट पैपिले। वैलेट को हम सरकम वैलेट भी बोल सकते हैं, मतलब यहाँ पे जो प्रेजेंट होती है इन्वर्टेड वी शेप की, मतलब उल्टा वी शेप की यहाँ पे प्रेजेंट है, ये इसकी संख्या कम होती है और इसको हम बोलते हैं सरकम वैलेट पैपिले। दूसरा क्या है, फिलीफॉर्म पैपिले। ये जो फिलीफॉर्म पैपिले है वो बीच में प्रेजेंट होती है tongue के, और ये tongue के दो तिहाई पार्ट में प्रेजेंट होती है, ठीक है। और ये फिलीफॉर्म जो पैपिले है उसमें कोई भी टेस्ट बड नहीं पाया जाता है और ये रफ होती है, ताकि जो खाना हम खा रहे हैं वहाँ पे उस खाने के लिए ये ग्रिप बनाती है एक तरह से। ग्रिप क्या होती है, ताकि खाना फिसले ना यहाँ से, ठीक है, और सीधे अंदर की तरफ जाए, तो ये काम करती है। फिलीफॉर्म पैपिले बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। इसके बाद है fungiform papillae. Fungiform papillae tip पे पाई जाती है और थोड़ा सा इसके साइड में पाई जाती है, ठीक है। इसमें टेस्ट बड प्रेजेंट होती है और ये सरकम वैलेट पैपिले जो है उससे संख्या में ज़्यादा होती है, ठीक है। सबसे ज़्यादा कौन होती है, सबसे ज़्यादा फिलीफॉर्म पैपिले होती है। अब हम physiology ऑफ टेस्ट को समझ लेते हैं। जो tongue होती है उसमें सेंसेशन जो होती है टेस्ट की वो कितने टाइप्स की होती है। सेंसेशन कौन सी होती है, स्वीट, स्वा, बिटर एंड सॉल्ट। ये फोर टाइप की के चीज़ों को हम टेस्ट कर सकते हैं। हमें को, कोई चीज़ नमकीन लगती है, कोई चीज़ हमें तीखा लगता है, कोई चीज़ हमें मीठा लगता है और कोई चीज़ हमें कड़वा लगता है, ठीक है। तो ये फोर टाइप की टेस्ट सेंसेशन होती है। इसके अलावा टेस्ट जो है वो इम्पेयर्ड होती है ड्राई माउथ में। इसका क्या मतलब? इसका मतलब है कि अगर मुंह में सलाइवा नहीं होगा तो हमें कोई भी टेस्ट फील नहीं होगा, कोई भी चीज़ का हमें टेस्ट नहीं आएगा। इसका मतलब है कि टेस्ट तभी आ सकती है जब मुंह में सलाइवा हो, यानी कि सॉल्यूशन हो, लिक्विड सॉल्यूशन हो माउथ में, तभी टेस्ट आपको फील हो सकती है। टेस्ट ट्रिगर्स क्या करती है? अगर कोई चीज़ हम खाते हैं तो उससे क्या होती है, उससे हमारे मुंह में सलाइवा का ज़्यादा प्रोडक्शन होता है और हमारा अंदर यानी कि स्टमक के अंदर गैस्ट्रिक जूस का भी ज़्यादा सिक्रीशंस होने लगता है। जो सेंस ऑफ टेस्ट है वो डायरेक्टली लिंक है सेंस ऑफ स्मेल से। अगर कोई चीज़ हमें अच्छी लगती है इसका मतलब है सूंघने में अगर अच्छी लगती है इसका मतलब है कि वो हमें टेस्ट करने में भी अच्छा लगता है। इसके अलावा सेंस ऑफ टेस्ट के पास क्या है, एक प्रोटेक्टिव function भी है। अगर कोई चीज़ हमें टेस्ट में ख़राब लगती है तो यहाँ पे की जो tongue है वो उसकी मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होने लगती है और इसके कारण वॉमिटिंग भी हो सकती है। अब हम tongue के function की बात कर लेते हैं। tongue का हमारे ओरल कैविटी में क्या काम है और डाइजेशन में ये कैसे हेल्प करती है, च्यूइंग में मतलब मैस्टिकेशन में, किसी खाने को चबाने में, या फिर स्वेलोइंग निगलने में जिसको हम बोलते हैं डीग्लूटिशन, ठीक है। इसके अलावा बोलने में और किसी चीज़ को, किसी खाने की चीज़ को या किसी अदर चीज़ को टेस्ट करने में ये tongue हेल्प करती है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching my video. अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कोई अगर डाउट हो तो आप कमेंट्स कर सकते हैं। Thank you so much.